नमस्ते फ्रेंड्स, मेरे टेरिस गार्डन में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैंने कई दिनों से वीडियो नहीं डाला क्योंकि मैं गांव गई थी, तो वहां से आने के बाद देख सकते हैं मेरे गार्डन का पेड़ पौधे बहुत ही हरे भरे लग रहे हैं। तो अभी बारिश हो रही है तो बिना पानी डाले भी पौधे हरे भरे लग रहे हैं। तो आज के वीडियो में शेयर कर रही हूँ मैं बहुत ही आसानी और जल्दी से ग्रो होने वाले वेजिटेबल्स। देख सकते हैं लोबिया, तो इसको कई नामों से जानते हैं, लोबिया, बरबट्टी, cowpea, लॉन्ग बीन्स भी कहते हैं। और अभी अगस्त का महीना है तो समर के वेजिटेबल्स लगा सकते हैं, तो उन्हीं में से ये लोबिया है। तो इसको लगाने के लिए कोई बड़े गमले की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आठ से दस इंच के गमले में भी इसको लगा सकते हैं, ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी लग जाते हैं और इसके लिए कोई ख़ास मिट्टी की भी तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कैसे भी मिट्टी में लग जाते हैं। फिर भी एक भाग मिट्टी और एक भाग सड़ी हुई गोबर की खाद ले ले या कोई भी कंपोस्ट लेके और उसमें नीम की खली और थोड़ी सी राख मिला के इसको लगा देते हैं। तो छोटे गमले में लगाए तो एक दो पौधे ही लगाए। अगर कंटेनर का साइज़ दस इंच से बहुत ज़्यादा है तो उसमें एक साथ तीन चार पौधे भी लगा सकते हैं। तो इसके पौधे तैयार करने अलग से भी तैयार करके बड़े गमले में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं या तो डायरेक्ट भी इसको लगा सकते हैं। तो अभी बारिश का मौसम है तो इसको ऐसे ही कोई गमले में इसके सीड्स रख देंगे तो पौधे निकल जाते हैं। तो किचन में हमारे जो लोबिया आते हैं तो उन्हीं के सीड्स से इसको लगा सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी इसके में फ्लावरिंग फ्रूटिंग होने लगता है। तो इसके फ्लावर देखने के लिए आपको मॉर्निंग में ही इसके फ्लावर बहुत सुंदर दिखने के लिए मिलते हैं, पर जैसे ही धूप निकलती है तो इसके फ्लावर्स मुरझा जाते हैं। तो इसके छोटे छोटे फ्लावर्स मॉर्निंग में बहुत ही सुंदर लुक देता है गार्डन में। और इस देख रहे हैं ये पर्पल, हल्का पर्पल शेड में फ्लावर्स है। तो इसको फरवरी मार्च में भी लगा सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने से इस समय उसके रिजल्ट उतने अच्छे नहीं आते हैं जितना कि मानसून के सीज़न में इसके पौधे लगाते हैं। तो हार्वेस्टिंग बहुत ही अच्छा होता है। तो अभी अगस्त का महीना है तो इसके सीड्स किचन के जो लोबिया आते हैं उसी के सीड्स से लगा सकते हैं। और देख रहे हैं कितने सारे इसमें लोबिया लगे हैं। तो लगभग ट्वेंटी डेज़ पहले ही मैंने इसके सीड्स लगाए थे और देख रहे हैं पौधे में अभी फ्लावरिंग फ्रूटिंग होना स्टार्ट हो गए हैं। तो बरसात के मौसम में इसमें खरपतवार भी काफ़ी सारे निकल जाते हैं, तो उसका भी हटाते रहना चाहिए। और इसको गुड़ाई करके हर पंद्रह से बीस दिन में कोई सॉलिड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, जिसमें कि किचन कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या सड़ी हुई गोबर की खाद। कोशिश करें कि लिक्विड फर्टिलाइज़र अभी नहीं दे। अगर बारिश हो रही है कंटिन्यू तो कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र डालते हैं तो हमारे पौधे में फंगस लगने के भी डर रहता है। अगर बहुत ज़्यादा तेज़ धूप हो रही है तो लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, जिसमें कि ऑनियन पील के लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत ही अच्छा रहता है। और ये फुल सनलाइट में ग्रो करता है, पूरे दिन की जहाँ धूप अच्छी आती है वहाँ लगा सकते हैं। वैसे बालकोनी में भी इसको लगा सकते हैं।
तो अपने गार्डन में इस समय lobia को ज़रूर लगाएँ, जो कि बहुत जल्दी इसमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग होना स्टार्ट हो जाते हैं। और इसमें एक काले कलर के जो कीड़े होते हैं छोटे छोटे पेट्स का अटैक बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है। तो हर पाँच से छः दिन में इसको नीम ऑयल अच्छे तरह से स्प्रे करें ताकि हमारे पौधे में कोई पेट्स का अटैक नहीं हो। अगर पेट्स का अटैक होने से हमारे पौधे में फ्लावर तो आएँगे पर फ्रूटिंग नहीं आते हैं तो इन सब बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। और पानी इसमें मिट्टी चेक करके ही देना चाहिए, क्योंकि बरसात के मौसम में अगर गीली मिट्टी रहती है तो ओवर वाटरिंग कर देते हैं तो हमारे पौधे ख़राब हो जाते हैं। और इसमें एक तरह के मोरोरिया रोग जो पौधे सूख के पत्ते सिकुड़ जाते हैं, वो वाला भी लग जाता है। तो नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं तो हमारे पौधे स्वस्थ रहते हैं। तो बिना केमिकल फर्टिलाइज़र के ऑर्गेनिक तरीके से इसमें बहुत ही अच्छी हार्वेस्टिंग होती है तो अपने गार्डन में lobia को ज़रूर लगाएँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर काम का हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। Bye bye friends, happy gardening.